Mumbai में Scam 2021 21 करोड़ रुपए का हुआ महाघोटाला। कोरोना महामारी के दौरान लोगों की आर्थिक दिक्कतों को सुलझाने के लिए सरकार द्वारा पीएफ की राशि निकालने के नियमों में ढील दी गई थी, लेकिन मुंबई के एक पीएफ कार्यालय के कुछ कर्मचारियों ने इस ढील को अपने फायदे का साधन बना पीएफ पुल से 21 करोड़ रुपए से भी अधिक की राशि साफ कर दी। दरअसल पूरा मामला इस प्रकार है कि मुंबई के कांदिवली में स्थित EPFO यूनिट टू के कार्यालय में एक क्लर्क तथा अन्य कर्मचारियों ने मिलकर इस बड़े घोटाले को अंजाम दिया। कार्यालय द्वारा की गई आंतरिक जांच के बाद इस घोटाले का पर्दाफाश हुआ। जानकारी के अनुसार ये लोग गरीब मजदूरों से उनके बैंक अकाउंट और उनके आधार की जानकारी हासिल कर उनके नाम से खाते खोलते थे और उनके खातों में पाँच लाख तक की राशि जमा कर देते थे। जांच में पता चला है कि कार्यालय का क्लर्क, जिसका नाम चंदन कुमार है, उसने अपने साथी अभिजीत ओनेकर के साथ मिलकर ऐसे 817 खाते खोले और करोड़ों रुपए की हेराफेरी को अंजाम दिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार चंदन और अभिजीत को विभागीय ऑडिट की पूरी प्रक्रिया पता थी। उन्हें पता था कि पाँच लाख से अधिक की राशि के लेन देन का निरीक्षण ही वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा किया जाता है, इसीलिए उन्होंने कभी ऐसी गलतियां की ही नहीं जो उन्हें संदेह के दायरे में लाती। फिलहाल इस घोटाले में पांच लोगों को निलंबित कर दिया गया है तथा चंदन और उसके साथियों के खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज करने की मांग कर EPFO ने सीबीआई जांच की मांग की है। Mirror Of Truth से शिवानी दुबे की एक रिपोर्ट। ऐसी ही और नई खबरें देखने के लिए बने रहें हमारे साथ और सब्सक्राइब करें Mirror Of Truth. वीडियो पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें।